नमस्ते दोस्तों, आज की कहानी एक Haunted room की है। तो चलिए शुरू करते हैं कहानी। एक महिला वाशिंगटन से कैलिफोर्निया स्थित अपने घर वापस जा रही थी। देर शाम हो चुकी थी और बर्फ गिरनी शुरू हो गई थी। इससे पहले कि वह अंततः ओरेगॉन शहर में पहुंचती, जहां उसने रात बिताने की योजना बनाई थी। थकी हुई और गर्म भोजन और अच्छी रात की नींद के लिए तैयार, वह पहली जो जगह रास्ते में आई वहां पर रुक गई। यह मुख्य सड़क पर एक पुराना होटल था। लॉबी से दुर्गंध आ रही थी। रिसेप्शन डेस्क के पीछे बैठे क्लर्क ने होटल के रजिस्टर पर एंट्री करवा के उसके हस्ताक्षर लिए। उसका कमरा तीसरी मंजिल पर था। कमरे का नंबर था 310। एक बुजुर्ग बेलहॉप ने उसका सामान उठाने में उसकी मदद की। जैसे ही दरवाजा खोला गया, गर्म हवा का एक झोंका महिला के चेहरे पर लगा। गर्म हवा के साथ कुछ और भी आया, कुछ ऐसा जिसे वह परिभाषित नहीं कर सकी, लेकिन उसने उसे भय से भर दिया। ये भावना भारी और निराशाजनक थी। उसे एक पल के लिए ऐसा लगा जैसे वह बेहोश होने वाली थी। उसने उस बेलहॉप से बस इतना कहा, बहुत गर्मी है यहाँ। बेलहॉप कमरे में जाके रेडिएटर नॉब के साथ छेड़छाड़ करने लगा। फिर उसने खिड़की खोली और चला गया। कमरा ठंडा होने लगा, लेकिन निराशा और भय की भावना प्रबल हो गई। डर उसके मन में अभी भी बढ़ता जा रहा था। उसे फुसफुसाने की आवाज महसूस हुई। उसे उस आवाज ने अब कुछ भयानक करने के लिए मजबूर करना शुरू कर दिया। उसके दिमाग में कोई जैसे बोल रहा था, खिड़की पर जाओ, अपने आप को बाहर फेंक दो। वह खिड़की से बाहर कूदने की इच्छा को रोक नहीं पा रही थी, क्योंकि उसे पता था कि अगर उसने ऐसा किया तो उसकी मौत होना निश्चित है। उसने बेडशीट को कसके अपने हाथों से पकड़ लिया और खुद को खुली खिड़की की ओर जाने से रोकने की कोशिश करने लगी। डर के मारे महिला ने अंततः ताकत जुटाई और रेंगते हुए कमरे से बाहर निकल गई। वह लॉबी में पहुंची और कर्मचारियों से चिल्लाकर कहा कि वह एक मिनट भी इस होटल में नहीं रुक सकती। उसने बताया, मुझे यकीन था कि अगर मैं रात रुकी तो सुबह तक मर जाऊंगी। वह जाने के लिए पहले से चुकाई गई रकम का त्याग करने को तैयार थी। लेकिन जब वह गई तो ताजुब की बात तो ये थी कि क्लर्क ने उस औरत से कभी नहीं पूछा कि उसके साथ क्या दिक्कत हुई या कमरे में क्या गड़बड़ है, या क्या वह अपना कमरा बदलना चाहेंगी या नहीं। उस क्लर्क ने उस औरत को उसकी जमा करी हुई पूरी की पूरी नकद राशि लौटा दी। उस औरत ने दूसरे होटल में चेक इन किया और अगली सुबह जल्दी जाने की योजना बनाई थी। लेकिन फिर उसने अपने जाने के प्लान को कैंसिल करते हुए एक दिन रुकने और पुराने होटल के इतिहास पर नजर डालने का फैसला किया, ये देखने के लिए कि क्या वह वहां अपने भयानक अनुभव का कारण जान सकती है। उसने कुछ पूछताछ करने के लिए स्थानीय लाइब्रेरी का दौरा किया। एक बुजुर्ग लाइब्रेरियन डेस्क के पीछे बैठा था। मैं बस सोच रही हूँ, महिला ने थोड़ा सोचते हुए कहा।
क्या पुराने होटल में कभी कोई चौंकाने वाली घटना घटी है? लाइब्रेरियन ने उसे अजीब नजरों से देखा। आप इतिहास के उस हिस्से तक कैसे पहुंचे? लाइब्रेरियन ने उस औरत से पूछा। होटल की कहानी को समझने में काफी समय लग गया। लाइब्रेरियन ने बताया कि क्या हुआ था। 1948 में एक शाम एक जोड़े ने मिस्टर और मिसेज ऑस्कर स्मिथ बनकर होटल में प्रवेश किया। अगली सुबह होटल के कर्मचारियों को युवती का शव होटल के बाहर फुटपाथ पर कमरा नंबर 310 के नीचे पड़ा हुआ मिला। जिस व्यक्ति ने उसके पति के रूप में अपनी एंट्री करी थी, वह गायब हो गया था। पहले तो इसे आत्महत्या माना गया, लाइब्रेरियन ने निष्कर्ष निकाला। लेकिन फिर पुलिस ने जब तहकीकात के दौरान उसकी मुट्ठी खोली तो पाया कि उसमें मुट्ठी भर काले घुंघराले बाल थे, जो कि उसके नहीं थे। इसके बाद उन्होंने हत्यारे की तलाश की, लेकिन वह कभी नहीं मिला। वैसे लाइब्रेरियन ने अचानक कहा, क्या ये संयोग नहीं है? ये सब कल से 40 साल पहले 5 नवंबर को हुआ था, यानी कि कल ही के दिन। वो औरत को समझते देर न लगी कि जो उसने कल महसूस किया वो सिर्फ एक इत्तेफाक या उसका वहम नहीं था। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको कहानी पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक एंड Subscribe करें और अपना सपोर्ट दे। मेरे चैनल पर और भी इंटरेस्टिंग Kahaniyan और जानकारियां आपको मिलेंगी, तो Subscribe करें और Kahaniyan एंजॉय करें। जय श्री राम।